हेलो फ्रेंड्स, तो क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे हम averageif function का यूज करते हैं? तो ये जानने के लिए इस वीडियो में आखिर तक बने रहे। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि averageif करता क्या है। averageif हमें एक क्राइटेरिया या कंडीशन के हेल्प से हमें एवरेज फाइंड आउट करके देता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे परफॉर्म करना है। सबसे पहले यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे इक्वल्स टू averageif। इसके बाद हमें पूछा गया है रेंज, तो कैटेगरी का जो कॉलम है हमारे टेबल में उसे सिलेक्ट करना है, कॉमा से सेपरेट करना है। फिर हमें पूछा क्या है क्राइटेरिया, तो हमें यहाँ पे कंडीशन देनी है या क्राइटेरिया सिलेक्ट करना है, तो हम इलेक्ट्रॉनिक्स को सिलेक्ट कर लेंगे, फिर कॉमा से सेपरेट करेंगे। उसके बाद हमें पूछा गया है एवरेज रेंज, तो उसके लिए हम प्राइस का जो कॉलम है उसे सिलेक्ट करेंगे और बस ब्रैकेट क्लोज करना है और एंटर प्रेस करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स का एवरेज 97.5 है। अब हम कैटेगरी चेंज करके देखते हैं, इसे क्लोथिंग कर देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एवरेज भी चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके के और कंटेंट के लिए Raj Singh Microsoft को फॉलो करना ना भूलें। Thank you.